नमस्कार साथियों, आपके अपने YouTube channel Hindipedia में एक नए वीडियो के साथ उपस्थित हुए हैं। आज के वीडियो में बात करने वाले हैं छंद। छंद से महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर आए हैं जो परीक्षाओं में प्रायः पूछे जाते रहे हैं। आइए छंद के बारे में जानते हैं। chand ki paribhasha वर्ण, मात्रा, यति, गति, तुक आदि से संबद्ध विशिष्ट नियमों से नियोजित पद्य रचना को छंद कहते हैं। तो जब आपसे कोई परिभाषा पूछे छंद किसे कहते हैं, तो आप कह सकते हैं मात्रा, यति, गति, वर्ण, तुक आदि से संबद्ध विशिष्ट नियमों से नियोजित पद्य रचना को छंद कहते हैं। इस तरह से आप कह सकते हैं। पहले प्रश्न पर चलते हैं। छंद का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? छंद का सर्वप्रथम उल्लेख ऋग्वेद में, यजुर्वेद में, सामवेद में, उपनिषद में। आपका सही विकल्प क्या होगा? सही विकल्प का चयन करें और सही विकल्प का चयन इस तरह से ए विकल्प ऋग्वेद में। इसी तरह से आप अपने भी तैयारी का मूल्यांकन करते चलेंगे और उत्तर जानते चलेंगे। आइए दूसरे प्रश्न पर चलते हैं। जयकारा नाम से जाना जाने वाला मात्रिक छंद है। अब ऐसा कौन सा छंद है जिसको जयकारा नाम दिया गया है? रोला, दोहा, कुंडलिया, चौपाई। तो यहाँ पर डी विकल्प आपका सही है, चौपाई को जयकारा छंद भी कहते हैं। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, कौन सा विकल्प छंद प्रकार नहीं है? दृष्टांत, चौपाई, दोहा, सोरठा। तो आपका सही विकल्प यहाँ हो जाएगा ए विकल्प, दृष्टांत छंद का प्रकार नहीं है, यह एक अलंकार है। चौपाई छंद है, दोहा छंद है, सोरठा छंद है। आइए इसके बारे में और जानते हैं। दृष्टांत छंद का प्रकार नहीं है। चौपाई, दोहा, सोरठा, उल्लाला, कुंडलिया, छप्पय, अहीर, रोला, आल्हा, हरिगीत का बरवे इत्यादि छंद के प्रकार हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, छंद पढ़ते समय आने वाले विराम को क्या कहते हैं? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। ग्राम विकास अधिकारी परीक्षा 2016 में यह प्रश्न पूछा गया है। यति कहते हैं, गति कहते हैं, तुक कहते हैं, लय कहते हैं। तो आपका सही विकल्प हो जाएगा ए विकल्प, यति कहते हैं। छंद पढ़ते समय, काव्य पंक्ति पढ़ते समय आने वाले विराम चिन्ह को क्या कहते हैं? यति कहते हैं। चलिए इसके बारे में ज़्यादा जान लेते हैं। छंद में नियमित वर्ण या मात्रा पर सांस लेने के लिए रुकना पड़ता है, इसी रुकने के स्थान को यति कहा जाता है। अगला प्रश्न है इस तरह से है, मंगल भवन अमंगल हारी, द्रवहु सो दशरथ अजिर बिहारी, इसमें किस छंद का प्रयोग हुआ है? अब आपको ऐसे ही प्रश्न दिए जाएंगे परीक्षाओं में और पूछ लिया जाएगा इसमें कौन सा छंद प्रयुक्त हुआ है, तो आपको सीधे सीधे यहाँ बता देना है यह चौपाई छंद है। ये विकल्प आपका सही हो रहा है, चौपाई छंद है। इसके बारे में ज़्यादा जान लेते हैं। चौपाई छंद के प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती हैं और चरण के अंत में गुरु लघु होता है। प्रत्येक चरण में अर्थात सोलह सोलह मात्राएं होती हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, छंद से संबंधित गणों की संख्या है। अब छंद में गणों की संख्या कितनी मांगी मानी जाती है? आबकारी सिपाही परीक्षा 2016 में भी पूछा गया है। छः, सात, आठ, दस। तो यहाँ पर आपका सही विकल्प है गण जो माने गए हैं, गण छंद में गण कितने माने गए हैं? आठ गण माने गए हैं। इसके लिए एक सरल सूत्र भी बताया गया है, यमाता राजभान सलगा। आइए इसके बारे में पूरा पढ़ लेते हैं। छंद से संबंधित गणों की संख्या आठ है। तीन वर्णों का एक गण होता है। यगण, जैसे यगण, मगण, तगड़, रगड़, जगड़, भगड़, नगड़, सगड़। अब यहाँ जो है आठ गण दिए गए हैं। अब इसमें अगर जो सूत्र की बात करते हैं, सूत्र जो दिया गया है, सूत्र को आप देख सकते हैं, यह सूत्र दिया गया है। इसमें आने वाले प्रत्येक अक्षर से एक गण बनता है। जैसे यमाता है तो यगण बना, पहले यगण बना, फिर मगड़ बना, फिर तगड़ बना, फिर रगड़ बना, फिर जगड़ बना, भगड़ बना, नगड़ बना, सगड़ बना। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, और तीन अक्षर से होते हैं तो सगड़ के बाद कोई गण नहीं बनेगा, सगड़ अंतिम गण बनेगा। इसमें स लगा, स के साथ लगा जोड़ दिया गया है। इस तरह से जो यहाँ आठ गण दिए गए हैं, आठ गण, इसमें आठ गण दिए गए हैं, यह जो है गण हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, सममात्रिक छंद का कौन सा उदाहरण है? जूनियर इंजीनियर तकनीकी परीक्षा 2016 में पूछा गया है। इस तरह से बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आए हैं जो परीक्षाओं में पूछे जाते रहे हैं, आते ही रहे हैं, आपकी परीक्षाओं में आ सकते हैं। ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ आगे बढ़ रहे हैं। तो यहाँ है सममात्रिक छंद कौन सा उदाहरण है? दोहा है, सोरठा है, चौपाई है, सभी हैं। तो सममात्रिक छंद अभी बताया गया था ऊपर, सोलह सोलह मात्राएं प्रत्येक चरण में होती हैं और जब प्रत्येक चरण में बराबर मात्राएं हो तो उसे सम छंद कहते हैं, सममात्रिक छंद कहते हैं। मात्राओं की गणना मात्रिक छंद। तो यहाँ पर सी विकल्प आपका बिल्कुल सही हो रहा है, सी विकल्प।
दोहा और सोरठा अर्ध सममात्रिक छंद हैं, क्योंकि दो चरणों में एक समान, दो चरणों में एक समान, इसलिए सम मात्रिक, अर्ध सम मात्रिक छंद, आधा सम आधा विषम, इस तरह से कह सकते हैं। आइए इसके बारे में और अधिक पढ़ लेते हैं। सी, चौपाई एक सममात्रिक छंद है, जबकि दोहा और सोरठा अर्ध सममात्रिक छंद हैं। जिन छंदों के सभी चरण समान होते हैं वे सममात्रिक छंद कहलाते हैं। अब जैसे यहाँ तीन उदाहरण दिए गए हैं, चौपाई भी सममात्रिक छंद है, रोला भी सममात्रिक छंद है, हरगीतिका भी सममात्रिक छंद है। इसी तरह से अर्ध सममात्रिक छंद कहलाते हैं, जैसे दोहा, सोरठा तथा उल्लाला। तो सभी बच्चों को समझ में आ रहा होगा, आप सभी अच्छे से समझ रहे होंगे। तो दोहा, सोरठा तथा उल्लाला यह अर्ध सममात्रिक छंद हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, जिस छंद में चार चरण और प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती हैं, चार चरण हो और प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं हो, वह कहलाता है क्या? दोहा, सोरठा, रोला, चौपाई। वह कहलाता है चौपाई। ग्राम पंचायत अधिकारी परीक्षा 2015 में पूछा गया प्रश्न है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्नों पर आज की चर्चा हो रही है। यहाँ आपका सही विकल्प हो जाएगा डी, चौपाई। चारों चरण में सोलह सोलह मात्राएं होती, इसलिए सममात्रिक छंद है। आइए पूरा पढ़ लेते हैं। चौपाई एक सममात्रिक छंद है, इसमें चार चरण तथा प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएं होती हैं। चरण के अंत में दीर्घ, दीर्घ अर्थात बड़ा, गुरु के बाद ह्रस्व अर्थात छोटा, लघु वर्ण आना चाहिए। इस तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न ऐसे आगे देखते हैं। निम्न में अर्धसम मात्रिक छंद है। अब यहाँ अर्धसम पूछा गया है, अभी ऊपर पढ़ चुके हैं सममात्रिक छंद कौन कौन से थे, और अर्धसम मात्रिक छंद यहाँ पूछा गया है। तो अर्धसम मात्रिक छंद यहाँ कौन सा है? आपको सही विकल्प का चयन करना है, सही विकल्प ही लगाना है। आप अपनी पढ़ाई का, अपनी तैयारी का मूल्यांकन भी करते चलेंगे, इससे आपको सदैव जो है सफलता मिलती रहेगी। तो यहाँ अर्धसममात्रिक छंद की बात कर रहे हैं हम। अर्धसममात्रिक छंद है दोहा। दोहे के दो चरण में कुछ अलग मात्राएं होती है और दो चरण में कुछ अलग। तो यहाँ पर दोहा आपका सही विकल्प हो जाएगा, बी विकल्प आपका सही होगा, अर्धसममात्रिक छंद। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, जब कोई छंद कोई भी छंद किसमें विभक्त रहता है? जब कोई भी छंद किसमें विभक्त रहता है, छंद चरणों में विभक्त रहता है, यति में विभक्त रहता है, दोनों में है, इनमें से कोई नहीं है। तो यहाँ आपका सही विकल्प है छंद जो है चरणों में विभक्त रहता है, चरणों में विभक्त रहता है। ये विकल्प आपका सही हो जाएगा। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगले प्रश्न पर, चारों चरणों में समान मात्राओं वाले छंद को क्या कहते हैं? बहुत ही जल्दी उसका उत्तर देंगे। अभी आप पढ़ चुके हैं इस सभी प्रश्नों के, इन प्रश्नों के उत्तर आपको देने हैं। सममात्रिक छंद कहते हैं, विषम मात्रिक छंद कहते हैं, अर्ध सममात्रिक छंद कहते हैं या सभी। तो अभी आप उत्तर दे रहे हैं, चलिए हम बता देते हैं। सममात्रिक छंद कहते हैं, चारों चरणों में समान मात्रा वाले छंद को सममात्रिक छंद कहते हैं। ए विकल्प आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं। निम्नलिखित में सममात्रिक छंद का कौन सा उदाहरण है? सममात्रिक छंद का उदाहरण बताना है। आप तुरंत पकड़ लिए हैं, चौपाई सममात्रिक छंद है, चौपाई सममात्रिक छंद है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, नहीं पराग नहीं मधुर मधु, नहीं विकास यही काल, अली कली में ही विधो आगे कौन हवाल। प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा छंद है? अब सबसे पहले बात कर लेते हैं, यह जो दोहा है आपको बता दिया कि इसका उत्तर सही क्या होगा, दोहा। ए विकल्प आपका सही है। यह बिहारी द्वारा रचित दोहा है, यह बिहारी के द्वारा लिखा गया है। बिहारी दास ने, बिहारी लाल ने यह दोहा तब लिखा था जब सवाई राजा जयसिंह राजकाज को छोड़ करके अपने रनिवास में लिप्त हो गए थे। तो वहां पर राजकाज की चिंता करते हुए बिहारी लाल ने एक दोहा उनके पास लिखकर भेजा और यही दोहा लिखकर भेजा कि नहीं पराग नहीं मधुर मधु नहीं विकास यही काल, कि आपकी नव यौवना अभी रानी जो हैं उनका अभी पूरी तरह से विकास नहीं हुआ है, उनमें आप क्यों विधे हुए हैं, ऐसे अभी से आप इन पर मुग्ध हो गए हैं तो आगे चल करके क्या आपकी दशा होगी। इस तरह से जैसे ही राजा ने यह दोहा पढ़ा, राजा को समझ में आ गया कि बिहारी लाल हमसे क्या कहना चाहते हैं। अत्यंत प्रसन्न हुए। राजकाज संभालते हुए उन्होंने यह घोषणा की, अब से बिहारी लाल को प्रत्येक दोहे पर एक असरफी दिया करेंगे। इसी दिन से बिहारी लाल को हर एक दोहे रचने पर एक असरफी राज खजाने से दी जाती रही। तो यह दोहा छंद है। आपको कहानी इसलिए बताया कि यह याद रहनी चाहिए। अलंकार के लिए भी यह बहुत महत्वपूर्ण उदाहरण है। अलंकार में भी यह उदाहरण पूछा जाता रहता है।
नहीं पराग नहीं मधुर मधु नहीं विकास यही काल। तो याद रखना है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न इस तरह से है, शिल्पगत आधार पर दोहे से उल्टा कौन सा छंद है? अब यहाँ पूछा गया शिल्पगत आधार पे दोहे का उल्टा छंद कौन सा है? रोला है, चौपाई है, सोरठा है, बरबह है। आप समझ पाए होंगे अभी तक दोहे का उल्टा छंद क्या है? सोरठा। क्योंकि दोहे के विषम चरणों में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं और सम चरणों में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती है। विषम चरणों की बात समझा देते हैं। विषम चरण जैसे पहले और तीसरे चरण में, पहले और तीसरे चरण में, पहले में और तीसरे चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? तेरह तेरह। और दूसरे और चौथे चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? ग्यारह ग्यारह। तो पहले तीसरे में ते, तेरह तेरह अर्थात विषम चरणों में तेरह और सम चरणों में ग्यारह। ये दोहे की विशेषता है। इसी का अपोजिट हो जाता है सोरठा में। सोरठे में पहले और तीसरे में कितनी होती हैं? पहले और तीसरे में सोरठे में ग्यारह ग्यारह मात्राएं और दूसरे और चौथे में तेरह तेरह मात्राएं। तो शिल्पगत आधार पर दोहे का उल्टा सोरठा होता है, हमेशा याद रखेंगे। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। सुन सिय सत्य आशीष हमारी, पूज ही मनि कामना तुम्हारी। प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा छंद है? अब यहाँ पूछा गया इन पंक्तियों में कौन सा छंद है, तो इन पंक्तियों में आप अभी समझ गए होंगे, जैसे ही मैंने पढ़ा आप तुरंत समझ गए होंगे। इन पंक्तियों में सुन सिय सत्य आशीष हमारी, पूज ही मन कामना तुम्हारी। इन पंक्तियों में चौपाई छंद है। कौन सा छंद है? चौपाई छंद। डी विकल्प आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। निज भाषा उन्नति अहै, सब उन्नति को मूल, बिन निज भाषा ज्ञान के मिटे नहीं को सूल। यहाँ पर आपको मात्रा गिनना भी बता देते हैं कि मात्रा कैसे गिनते हैं। चलिए मात्रा गिनना सीखते हैं। यहाँ देखिए निज न है, उस पर छोटी की मात्रा लगी है, छोटा है तो छोटा है तो एक मात्रा गिनेंगे, ज एक मात्रा गिनेंगे, निज अर्थात दो मात्राएं हो गई। भाषा यहाँ भा में दो मात्राएं और शा में दो मात्राएं, तो चार दो छह मात्राएं हो गई। उ और आधा न और त उन्नति अर्थात तीन मात्राएं हो गई। तो दो और चार छह तीन नौ और अहै एक दस और है पे दो मात्राएं, दो बारह, तो बारह मात्राएं अभी तक हुई। तो दोहे में क्या कहा गया? तेरह मात्राएं होंगी। तो जो उन्नति शब्द गिन रहे हैं यहाँ, उन्नति शब्द, उन्नति में जो आधा ना आया इस कारण से यहाँ दो मात्राएं, जिसको एस आकार में लिखते हैं, दो मात्राएं हो जाएंगी और एक मात्रा को कैपिटल आई के आकार में लिखते हैं, एक मात्रा। इस तरह से उन्नति में चार मात्राएं लेकर के बारह एक तेरह हो जाएंगी। तेरह मात्राएं पहले चरण में, पहले चरण में तेरह मात्राएं किस छंद में होती हैं? दोहे में। आपका सही विकल्प बी हो जाएगा, दोहा। अब दोहा पूरा पढ़ते हैं। निज भाषा उन्नत है, सब उन्नत को मूल। अब सब उन्नत को मूल, इसमें देखिए ग्यारह मात्राएं आपको मिलेंगी। सब दो मात्राएं, उन्नति चार मात्राएं, चार दो छह को छह दो आठ मात्राएं और मूल आठ तीन ग्यारह मात्राएं। तो सब उन्नत को मूल ग्यारह मात्राएं। तो दोहे के दूसरे चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? ग्यारह। तो आपका उत्तर सही है। इस तरह से मात्रा गिनकर जब आप उत्तर लगाएंगे कभी गलत नहीं करेंगे। अगले प्रश्न पर चलते हैं। जिस छंद के पहले तथा तीसरे चरणों में तेरह तेरह, पहले और तीसरे में तेरह तेरह, दूसरे तथा दूसरे तथा चौथे चरणों में ग्यारह ग्यारह मात्राएं हों, वह छंद कहलाता है। उत्तर आपको मिल गया है, वह छंद क्या कहलाता है? दोहा। अभी इसकी परिभाषा बताई गई, दोहा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। रहीमन पानी राखिए, बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे, मोती मानुष चून। यहाँ पर भी आपको देखिए दोहे की बात की जा रही है, तो ए विकल्प आपका सही हो जाएगा, दोहा। दोहे से परिचित हो जाइए। दोहा बहुत परीक्षाओं में पूछा जाता रहा है, कभी इसकी मात्राएं पूछी जाती हैं, कभी उदाहरण दिए जाते हैं। इस तरह से अनेक तरह से दोहे से प्रश्न पूछे जाते रहे हैं। आपका अठारह नंबर में ए प्रश्न सही हुआ, ए विकल्प सही हो गया। अगले प्रश्न पर चलते हैं। किसको पुकारे यहाँ रोकर अरण्य बीच, चाहे जो करो शरण्य शरण तिहारे हैं। प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा छंद है? तो यहाँ पर जो छंद पूछा गया है, यहाँ पर घनाक्षरी छंद का प्रयोग किया गया। डी विकल्प आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, घनाक्षरी छंद का प्रयोग किया गया है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, छप्पे किस प्रकार का छंद है? छप्पे किस प्रकार का छंद है? तो आपको बताना है, सम छंद है, विषम छंद है, अर्ध सम छंद है या कोई नहीं। इस तरह से छप्पे के बारे में बात करना है तो छप्पे एक तरह का विषम छंद है, विषम छंद है। आपका ए विकल्प सही हो जाएगा।
इसके बारे में पूरा पढ़ लेते हैं। छप्पय विषम मात्रिक छंद है। यह रोला एवं उल्लाला नामक दो छंदों को मिलाकर बनता है। इसमें छह चरण होते हैं, छप्पय इसलिए इसे कहा जाता है। पहले चरण, चार चरण रोला से और अंतिम दो चरण उल्लाला छंद के होते हैं। इस तरह से इसके बारे में जान लिया। आगे बढ़ते अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, चौपाई के प्रत्येक चरण में मात्राएं होती हैं। चौपाई के प्रत्येक चरण में कितनी मात्राएं होती हैं? तभी आप ऊपर पढ़ चुके हैं, जल्दी से उत्तर का चयन करें, आपका उत्तर सही हो जाएगा सी, सोलह सोलह मात्राएं होती हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, छंद कितने प्रकार के होते हैं? छंद दो प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के होते हैं, चार प्रकार के होते हैं, पांच प्रकार के होते हैं। तो छंद हमेशा याद रखेंगे, छंद दो प्रकार के होते हैं, मात्रिक छंद, वर्णिक छंद। मात्रिक छंद, वर्णिक छंद। लेकिन कुछ साहित्य आचार्य मुक्तक छंद को भी छंद मानकर तीन प्रकार बताते हैं, लेकिन अगर आप उत्तर सही लगाएंगे, सही उत्तर प्रमाणिक उत्तर आपका दो ही रहेगा। मात्रिक और वर्णिक छंद के दो प्रकार बताए गए हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, मूक होई वाचाल, पंगु चढ़े गिरिवर गहन, जासु कृपा सुदयाल, द्रवहु सकल कलिमल दहन। अब यहाँ आप देख रहे हैं, यहाँ जब हम पढ़ रहे हैं तो इसमें मात्राएं गिनकर छंद का अनुमान लगाते हैं। मूक तीन मात्राएं, होई तीन छह मात्राएं, वाचाल चार एक पांच मात्राएं, छह पांच ग्यारह मात्राएं। अगर यहाँ ग्यारह मात्राएं हो रही हैं, मूक में तीन, होई में तीन और यहाँ दो दो चार एक पाँच, छः पाँच ग्यारह। अगर देखें तो कुल ग्यारह मात्राएं हो रही हैं। अगर ग्यारह मात्राएं हो रही हैं तो इन ग्यारह मात्राओं से ग्यारह मात्राओं से जो है पहले चरण में ग्यारह मात्रा किसमें पाई जाती है? पहले चरण में ग्यारह मात्रा सोरठा में पाई जाती है। तो आपका सही विकल्प क्या हो जाएगा यहाँ? सोरठा। आपका सही विकल्प, बिल्कुल सही विकल्प सोरठा होगा। पहले चरण में ग्यारह मात्रा है तो सोरठा ही है, दोहे का उल्टा सोरठा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। दोहे और रोले को क्रम से मिलाने पर कौन सा छंद बनता है? बिल्कुल सही प्रश्न है, बहुत ही बार परीक्षाओं में यह पूछा गया है। दोहे और रोले को मिलाकर, दोहे और रोले को यूपी पीजीटी टीजीटी में बहुत बार पूछा गया प्रश्न है। हर गीतिका, कुंडलिया, सवैया, बरवै। तो यहाँ पर जो प्रश्न पूछा गया है दोहे और रोले रोले के संयोग से क्रम से मिलाने पर तो कौन सा छंद बनता है? कुंडलिया छंद बनता है। बी विकल्प आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, कुंडलिया। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, अवध शिला का उस पर था गुरुभार। गुरुभार, तेज भार, ज्यादा भार, तिल तिल काट रही थी दृग जलधार। प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा छंद है? तो आपको सही विकल्प बताना है। दोहा नहीं है, सोरठा नहीं है, दोहे का उल्टा सोरठा दोनों नहीं है। रोला और बरबे में आपको सही गेस करना है। तो रोला से कुंडलिया बनता है, तो ये बरबे है, तो यहाँ पर आपका सही विकल्प हो जाएगा डी, बरबे, बरबे छंद। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला है, हम जो कुछ देख रहे हैं सुंदर है, सत्य नहीं है, वह दृश्य जगत भाषित है, बिन कर्म शिवत्व नहीं है। उपयुक्त पंक्तियों में कौन सा छंद है? चौदह चौदह मात्राओं की यत से अट्ठाईस मात्रा वाला मात्रिक छंद है, दस दस वर्णों की यत से बीस वर्णों वाला वर्णिक छंद है, तेरह तेरह मात्राओं की यत से छब्बीस मात्रा वाला मात्रिक छंद है, पंद्रह पंद्रह मात्राओं की यत से तीस मात्राओं वाला मात्रिक छंद है। तो आपका सही विकल्प हो जाएगा चौदह चौदह मात्राओं की यत से अट्ठाईस मात्राओं वाला मात्रिक छंद है, अट्ठाईस मात्राओं वाला मात्रिक छंद है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, घनाक्षरी छंद है, मात्रिक है, वर्णिक है, मुक्तक है, इनमें से कोई नहीं है। तो घनाक्षरी छंद क्या है? वर्णिक छंद है। इसमें वर्णों की संख्या गिनी जाती है, मात्राओं की नहीं। वर्ण को गिन करके छंद का निर्धारण किया जाता है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, वीर या आल्हा किस जाति का छंद है? वीर या आल्हा किस जात का छंद है? वर्णिक है, मात्रिक है, मुक्त है, इनमें से कोई नहीं है। तो वीर या आल्हा जो है पूरी तरह से मात्रिक छंद है। इसका और नाम है, इसका मात्रिक छंद है। वीर या आल्हा कैसे छंद है? वीर या आल्हा जो है कैसे छंद है? मात्रिक छंद है। बी विकल्प आपका बिल्कुल सही है। इसको और भी नाम से जानते हैं, और नाम इसका क्या है? मात्रिक सवैया। मात्रिक सवैया के नाम से बहुत विख्यात छंद है। मात्रिक सवैया के नाम से विख्यात छंद वीर या आल्हा छंद। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, विषम मात्रिक का छंद है, विषम मात्रिक का छंद है। रोला, दोहा, चौपाई, छप्पय। विषम मात्रिक छंद जब पूछा जाए तो आप तुरंत बता देंगे विषम मात्रिक छंद छप्पय है। विषम मात्रिक छंद है छप्पय। डी विकल्प आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। रोला के चार चरण तथा उल्लाला के दो चरण मिलाकर कौन सा छंद बनता है? रोला बनता है? नहीं। दोहा बनता है? नहीं। चौपाई बनता है? नहीं, क्योंकि इन सब में चार चरण होते हैं। यहाँ चार दो छह चरण की बात की जा रही है। छह चरण से कौन सा बनता है? छप्पय बनता है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, प्रथम दो चरण दोहा के तथा बाद के चार चरण रोला को मिलाकर। अब दोहा और रोला को, दोहा और रोला को मिलाकर क्या बनता है? बनने वाला छंद है रोला नहीं, दोहा नहीं, चौपाई नहीं, तो आपका सही विकल्प हो जाएगा कुंडलिया। क्या बनता है? कुंडलिया बनता है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, किस छंद का प्रथम व अंतिम शब्द एक सा होता है? प्रथम शब्द जिससे छंद शुरू होगा उसी शब्द से छंद का अंत होगा। प्रथम और अंतिम शब्द एक सा होता है। इसमें कुल छह चरण होते हैं, जिसमें दो चरण दोहा के, शेष चार चरण रोला के होते हैं। ऐसा चरण कौन सा चरण है? कुंडलिया है। कुंडलिया। इसके बारे में और जान लेते हैं। रोला छंद के चार चरण होते हैं। प्रत्येक चरण में ग्यारह तेरह के विराम से चौबीस मात्राएं होती हैं। रोला के बारे में दोहा छंद अर्ध सममात्रिक छंद है। इसके प्रथम और तीसरे चरण में तेरह तेरह मात्राएं, दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं, इसी का अपोजिट सोरठा में होता है। इस तरह से आज की प्रश्नोत्तरी यही समाप्त करते हैं। प्रश्नोत्तरी आपको कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को दोस्तों में शेयर करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।